नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy PSC Sankalp पर। मैं हूं Anup Upadhyay, लेकर आ चुका हूं एक नया समाचार और उसका विश्लेषण। समाचार है अफगानिस्तान और चीन के बीच में हुए करार की, और ये पहला करार है जो कि अफगानिस्तान में तालिबान का शासन हुआ और तालिबान के शासन के बाद किसी विदेशी डील पर जो है वह तालिबान ने साइन किया। तालिबान लगभग डेढ़ वर्षों पहले अफगानिस्तान पर वहां के सरकार को कुर्सी से उठाया, पद से हटाया और फिर से तालिबानी शासन स्थापित किया। आज हम इन्हीं सारे मुद्दों पर चर्चा करेंगे। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और अपने मित्रों के साथ क्लासेस के लिंक को जो है वो शेयर भी कर दीजिएगा। किसी भी देश को वहां के शासन को चलाने के लिए, वहां के लोगों के इच्छाओं को पूरा करने के लिए, वहां के लोगों को प्राथमिक सुविधाओं को प्रदान करने के लिए आवश्यकता होती है अर्थ यानी कि मनी की। और इस समय अफगानिस्तान की अगर हम बात करें तो अफगानिस्तान इस समय आर्थिक संकट से जूझ रहा है। डेढ़ साल पहले तालिबान की अगुवाई में अफगानिस्तान के लिए एक राहत की खबर तो थी, लेकिन जैसा उम्मीद किया गया था वैसा नहीं था। तालिबान के द्वारा कई सारे ऐसे कार्य किए गए जिसके बाद विदेशों से जो है इसको किसी प्रकार से जो सहायता मिलनी थी वो सभी बंद भी हो गई और कई प्रकार के सैंक्शन भी इनके ऊपर लग गए। इसी के ऊपर चर्चा होगी दोस्तों, लेकिन इसके पहले हम देखेंगे अफगानिस्तान आपके विश्व के मानचित्र पे कहाँ है और उसके कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं। तो दोस्तों आपके स्क्रीन पर जो है ये अफगानिस्तान आपको नजर आ रहा है, है ना। आप अपने स्क्रीन पर बड़े ध्यान से देखेंगे तो आपको ये मैप दिख रहा होगा दोस्तों, इसमें आपको अफगानिस्तान नजर आ रहा है और अफगानिस्तान की राजधानी आपको काबुल नजर आ रही है। लेकिन यहाँ अगर हम बड़े-बड़े जगहों की बात करें तो आपको ये कांधार नजर आ रहा है, बाल्ख नजर आ रहा है, हेरात नजर आ रहा है, ये सब प्रांत हैं आपके, ठीक है। लेकिन इसके बगल में अगर आप देखें तो आपको इधर पाकिस्तान नजर आ रहा और इधर आप देखेंगे तो अफगानिस्तान की लगभग 60 से 65 किलोमीटर की सीमा जो है वो भारत के साथ भी जो है वो टच होती है, जिसको कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर का एरिया हम कह सकते हैं। इधर आपको तजाकिस्तान नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें हैं जिस पर हम लोग को बात करनी है, हमें समझना है। कुछ न्यूज़ के कटिंग को भी लेकर चलते हैं और इस न्यूज़ के कटिंग के हिसाब से हम समझते हैं और इसको और भी एनालाइज करते हैं। 6 जनवरी 2023 का एक न्यूज़ है, द डिप्लोमेट से लिया हुआ न्यूज़ है। न्यूज़ है Taliban settle oil deal with Chinese company. और तालिबान ने जो है ये चाइना की एक कंपनी है जिसका नाम है CNPC, उसके साथ जो है वो oil deal कंपनी किया। और इसके पहले भी अगर हम बात करें दोस्तों तो अमेरिका के द्वारा जो एक तरह से समर्थित जो सरकार थी इसके पहले, उसको साथ भी जो है वो 2011 में जो है एक कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन हो चुका था। लेकिन तालिबान जो है एक नया डील जो है वो किया है। और यही जो प्रीवियस कॉन्ट्रैक्ट जो साइन हुआ था फॉर्मर रिपब्लिक गवर्नमेंट के साथ दो हज़ार में उसी का अगर हम बात करें तो एक प्रकार से रिपीट जो है ये आपको देखने को मिल रहा है। और इसके अंदर और भी अगर हम बात करें दोस्तों तो इसको हमें समझना है कि ये पहला अंतर्राष्ट्रीय करार है और ये पहले अंतर्राष्ट्रीय करार में अगर हम बात करें तो तालिबान शासन ने नॉर्दर्न अमू दरिया बेसिन, ठीक है ना, यानी कि जो अमू दरिया का बेसिन है, अमू रिवर का जो आपका बेसिन है, जिसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो afghanistan के अलावा अगर आप देखेंगे तो इस अमू दरिया बेसिन में आप देखेंगे तो आपको तुर्कमेनिस्तान, ईरान वाले प्रांत जो है वो आपको नजर आएंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान के क्षेत्र भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो क्षेत्र है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं अमू दरिया बेसिन के बारे में, जिसमें तालिबान शासन ने जो है वो तेल निकालने के लिए अपने पहले अंतर्राष्ट्रीय करार पर जो है हस्ताक्षर किया है, जिससे कि ये उम्मीद की जा रही है कि afghanistan को आर्थिक संकट से बचाने के लिए तालिबान के द्वारा जो चीन के साथ ये समझौता किया गया है, इससे तालिबान के साथ राजस्व की जो है वृद्धि होगी और इससे तालिबान की जो अर्थव्यवस्था जो एक तरह से कमजोर हो चुकी है उसे मदद मिलेगी। आपके स्क्रीन पर जो है दोस्तों ये आपको देखने को मिल रहा है एक कार्यक्रम है जिसमें कि चाइना नेशनल पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन, जिसको कि आपने सी एन पी सी के नाम से जाना, उसकी एक सहायक कंपनी के साथ जो है वो काबुल में चीनी राजदूत जो है वो वांग यू जो है वो आपको नजर आ रहे हैं और साथ में ही आपको मुल्ला अब्दुल गनी बरादर जो है अगर आप देख रहे हैं, दो लोग जो है वो समझौते पर जो है आ, आपको देख रहे हैं कि हस्ताक्षर करके एक दोनों के साथ जो है वो आदान प्रदान कर रहे हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आदान प्रदान कर रहे हैं। अब जब ये सारा का सारा एग्रीमेंट हुआ तो इस पर afghanistan क्या कह रहा है, लेकिन उसके पहले हम जान जाते हैं कि afghanistan के वो कौन से क्षेत्र हैं जहां से जो बात की जा रही है कि ये पूरा जो तेल जो है वो निकाला जाएगा। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये नॉर्थ afghanistan का आपका क्षेत्र दिख रहा है, एक है आपका सराय पुल का क्षेत्र देखने को मिल रहा है। दूसरा अगर हम बात करें तो आपको ये क्षेत्र देखने को मिल रहा है, जुजाउन का क्षेत्र है, सराय पुल है, और तीसरा आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर ये फरयाब क्षेत्र दिख रहा है। तो फरयाब, जौजान और सरायपुल ये जो क्षेत्र दिख रहा है, इस क्षेत्र से जो है वो ऑयल ड्रिलिंग की जो है वो बात की जा रही है। यहाँ से जो है जो है वो तेल निकालने के बारे में जो है वो बात की जा रही है। तेल यहाँ से निकलेगा और चाइना की कंपनी जो है वो यहाँ से तेल निकालेगी और ये तेल जो है रिफाइन किया जाएगा, ठीक है। तो ये सारा जो है, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें ये बात किया गया है कि ये एग्रीमेंट जो है वो चाइना नेशनल पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन जो है और काबुल में इनके जो प्रेसिडेंट्स हैं, आपके जो एम्बेसडर हैं, चाइनीज एम्बेसडर afghanistan में, ठीक है, तो जिनका नाम है योंग यूं, इनके साथ जो है और तालिबान के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इकोनॉमिक अफेयर्स के जो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, इनके साथ जो है समझौता हुआ और कहा जा रहा है कि इसके माध्यम से जो है वो afghanistan का जो अर्थव्यवस्था है वो और भी ज़्यादा मजबूत होगा। और ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो आपका जो एग्रीमेंट हुआ है ये 25 साल का एग्रीमेंट है, जिससे कि afghanistan जो है वो सेल्फ सफिशिएंसी यानी कि आत्मनिर्भर के क्षेत्र में भी और आगे बढ़ेगा। इस एग्रीमेंट में और भी कहा गया है कि शुरुआत में इसमें 150 मिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्ट होगा पहले साल, लेकिन धीरे-धीरे ये जो है आने वाले तीन वर्षों में जो है वो 540 बिलियन के आस मिलियन डॉलर के आसपास जो है इस पर जो है वो इन्वेस्टमेंट हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, और ये जो है आपका जो आने वाले तीन वर्षों में जो है वो आपके फाइव ऑयल और गैस ब्लॉक्स के ऊपर जो है इसको धीरे धीरे एक्सप्लोर किया जाएगा। और ये टोटल अगर हम बात करें तो ये जो टोटल एरिया है वो लगभग चार हज़ार पाँच सौ स्क्वायर का एरिया आपको, स्क्वायर किलोमीटर का एरिया आपको देखने को मिल रहा है नॉर्दर्न afghanistan में, जो ये सारी की सारी जो है वो कार्यक्रम जो है वो यहाँ चलेंगे। अब ये जो oil deal होगा और जहाँ से ऑयल निकाला जाएगा, इससे जो भी पैसा आएगा उसमें 15% जो है वो मिलिटेंट ग्रुप जो है वो अर्न करेंगे, यानी कि तालिबान को जो है वो दिया जाएगा एज अ फीस। और ये जो पूरा एग्रीमेंट जो है वो 25 सालों के लिए जो है वो पूरा का पूरा एग्रीमेंट है। और यहाँ लगभग शुरुआत में 200 टन जो है वो तेल निकाले जाएंगे और धीरे धीरे इसको बढ़ाकर जो है 1000 टन के आसपास जो है वो बढ़ा दिया जाएगा। ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा है कि ये जो क्षेत्र दिख रहा है, जो कि एक प्रीवियस सर्वे हुआ था यहाँ, उस सर्वे के हिसाब से ये बात की जा रही है कि लगभग यहाँ पांच ब्लॉक हैं जिसमें कि सतासी मिलियन बैरल जो है वो क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल है, जिसको कि हम काला सोना भी कहते हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। अब अगर हम बात करें दोस्तों तो ये जो कंपनी है जिसको कि हमने C A P E I C कहा, जो कि afghanistan में अगर हम बात करें तो ये पहला अपना क्रूड ऑयल रिफाइनरी जो है ये लगाएगा और यहाँ से जो है अपना जो है वो तेल निकालेगा और इस तेल को जो है वो चाइना जो है वो भेजेगा। ठीक है, तो ये आपका अमू दरिया ऑयल कॉन्ट्रैक्ट जो हो रहा है, जिसमें कि अगर हम बात करें कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है चाइना और afghanistan के बीच में, बीबीसी के हवाले से भी ये सारी की सारी जो बात आई है, ठीक है, जिससे कि ये कहा जा रहा है कि ये कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो afghanistan का जो इकॉनमी है इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ देगा। और एक तरह से अगर हम बात करें तो तेल के क्षेत्र में, क्योंकि तेल के क्षेत्र में अभी भी हम देखें तो afghanistan अपने पड़ोसी जो देश हैं उसके ऊपर निर्भर है, तो तेल के क्षेत्र में भी अगर हम बात करें तो afghanistan जो है वो आत्मनिर्भर बन जाएगा और इसकी डिपेंडेंसी किसी और के ऊपर नहीं होगी। कुल मिलाकर इसके साथ एक बात और भी कही जा रही है, वो बात ये कही जा रही है कि एक तो आपका आत्मनिर्भर होगा ही, लेकिन इसके साथ साथ लगभग तीन हजार अफगानियों को जो है वो रोजगार मिलेगा, क्योंकि ये जिस क्षेत्र में होगा जरूरी नहीं है कि चीन जो है, जब चीन की कंपनी आए तो वो वहां से लोगों को लेकर आएगी यहाँ रोजगार के लिए, तो चीन की कंपनियां जो है वो लगभग तीन हजार अफगानियों को जो है वो ये रोजगार देगी। लेकिन इसके पहले एक प्रश्न और भी उठता है कि ये जो आपकी कंपनी है, अगर इसके बारे में बात करें तो 2011 में भी जो है इसने क्या किया था कि यूएस बैक्ड जो गवर्नमेंट था उसके साथ एक डील किया था, लेकिन उस समय जो है फॉर्मर प्रेसिडेंट थे अशरफ गनी, लेकिन कई कारण से हमने देखा कि ये जो है वो प्रोग्राम चल नहीं पाया। कहा यह जा रहा था कुछ की सुरक्षा के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो बहुत सारे चीनी वर्कर जो है या कई सारे कर्मचारी जो है वो यहाँ काम करने नहीं आए, ठीक है। लेकिन फिर से तालिबान चाहता है कि जो ये 2011 में यानी कि आज से 11 साल पहले जो ये योजना बनी थी उस योजना को जो है फिर से शुरू किया जाए और इस योजना को शुरू करके जो है वो इसको आगे बढ़ाया जाए, जिससे कि तालिबान समर्थित जो देश है, तालिबान शासित जो देश है, इसमें अर्थव्यवस्था को और सुदृढ़ बनाया जाए। अब कहा यह जा रहा है कि जो तेल निकाला जाएगा इस तेल को जो है पाइप के माध्यम से जो है कॉरिडोर दे, आपका जो वाखान कॉरिडोर है इसके माध्यम से जो है आपको जो है वो अफगानिस्तान से पाकिस्तान और पाकिस्तान से अगर हम बात करें तो चीन की तरफ जो है या तो दो रास्ते आपको नजर आ रहे हैं, एक तो आपका चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का क्षेत्र नजर आ रहा है, दूसरा अगर हम बात करें तो वाखान कॉरिडोर नजर आ रहा है, है ना। ये दो रास्ते आपको देखने को मिल रहे हैं। इन दो रास्ते से अगर हम बात करें तो चीन के पास जो है वो आपका तेल जो है वो भेजा जा सकता है, ऐसा कहा जा रहा है। अब अफगानिस्तान ने कहा कि इस प्रकार से अगर हम बात करें, ठीक है, तो अफगानिस्तान में उम्मीद है कि अभी भी अगर हम नेचुरल रिसोर्सेज की बात करें तो उसमें नेचुरल गैसेस, कॉपर और रेयर अर्थ मटेरियल जो है लगभग एक ट्रिलियन डॉलर के आसपास के हैं। और कई बार अफगानिस्तान ने जो है वो कई सारे देशों से जो है वो आग्रह भी किया है कि वो आएँ और यहाँ जो भी आपके प्राकृतिक भंडार हैं इस प्राकृतिक भंडार को निकालें, जिससे कि अफगानिस्तान की अर्थव्यवस्था भी सुदृढ़ हो, अफगानिस्तान के लोगों को जो है रोजगार भी मिले और उन देशों के सामने जिनके पास नेचुरल गैस, कॉपर या रेयर अर्थ मटेरियल्स की जो कमी है वो भी यहाँ से पूरी हो सके। अब ये कहा जा रहा है कि दोस्तों कि ये इसके पहले भी, जैसा कि मैंने अभी आपके साथ चर्चा किया कि आपके साथ की जो बातें हो चुकी थी, लेकिन ये जो है वो लगभग एक दशक से जिस प्रकार से अफगानिस्तान में कोलाहल मचा हुआ था, स्थिति काफ़ी खराब थी, इसके चलते हम क्या देख रहे थे कि ये स्थिति जो है वो आपकी बन नहीं पा रही थी। लेकिन फिर से जो है वो चाइना अफगानिस्तान ने इसकी शुरुआत की। लेकिन फिर से प्रश्न आपके दिमाग में होता है, दिमाग में प्रश्न यही आएगा कि सर अगर तालिबान के साथ चाइना ने ये पूरा का पूरा आपका ये नया प्रोजेक्ट शुरुआत करने की कोशिश की है तो क्या चाइना ने जो है वो तालिबान की सरकार को मान्यता दे दी है? दोस्तों इसका सीधा सा जवाब है नहीं। चाइना ने कहीं भी तालिबान सरकार की जो है वो मान्यता नहीं दी है। वह बस एक व्यापार कर रहा है, यानी कि चीन की एक कंपनी जो है वो तालिबान सरकार के साथ एग्रीमेंट करके व्यापार कर रही है, लेकिन किसी भी प्रकार से अगर हम बात करें तो ये कोई भी मान्यता जो है वो नहीं दी गई है। क्यों मान्यता नहीं दी गई है? उसके पीछे कारण ये है कि चीन बिल्कुल ये नहीं चाहता है कि वो किसी भी प्रकार से अगर भविष्य में तालिबान के द्वारा किसी भी प्रकार का कोई भी आतंकवादी गतिविधि चलाया जाता है और अमेरिका उसके ऊपर कोई पाबंदियां लगाता है तो इससे जो है वो कहीं विश्व पटल पर जो है वो चाइना का जो है वो छीछा लेदर ना हो जाए, चाइना का जो है वो मजाक ना बन जाए। इसलिए चाइना ने जो है वो कहीं भी अफगानिस्तान की सरकार को यानी कि तालिबान की सरकार को जो है वो मान्यता नहीं दी है। बस ये व्यापारिक काम कर रहा है। यानी कि कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो बहुत ही धूर्तता से अगर हम देखें तो चीन जो है केवल अपना स्वार्थ सिद्धि करने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों आप जानते हो कि जब तालिबान का शासन होने लगा, कहाँ? अफगानिस्तान में, यानी कि तालिबान की सरकार जो है वो वहाँ आने लगी और जिस प्रकार से पाकिस्तान और तालिबान के बीच में नज़दीकियाँ थी उसका फ़ायदा जो है वो चीन जो है वो उठा रहा था और भारत जो है वो धीरे धीरे जो है वो अफगानिस्तान से दूर होने लगा था, है ना। लेकिन अगर हम यहाँ बात करें तो कुल मिलाकर चीन को ये पता है कि अफगानिस्तान में ऐसे कई सारे प्राकृतिक भंडार हैं जहाँ से अगर वो चाहे तो बहुत सारे अपने जो नीड्स हैं जिसके लिए उसको कहीं अन्य देशों के ऊपर निर्भर होना पड़ता है वो यहाँ बहुत ही मजबूती से कर सकता है। दूसरा, पश्चिम एशिया के देशों के साथ जो है वो अफगानिस्तान के माध्यम से जो है वो अपने व्यापार को भी जो है वो चीन बहुत ज़्यादा बढ़ा सकता है। केवल चीन यहाँ से अपने लिए ही नहीं बल्कि चीन क्या कर सकता है कि यहाँ रिफाइनरी लगा के अन्य देशों को भी जो है वो तेल बेच सकता है, ठीक है, उसका केवल कुछ परसेंट जो है उसको देना है। अब जो चाइनीज कंपनी के बारे में हमने कहा कि जैसा कि पहले भी हमने बात किया कि तालिबान रन जो आपके एडमिनिस्ट्रेशन है उसको 20% का जो है वो शुरुआत में पार्टनरशिप दिया जाएगा और धीरे धीरे जो है वो बढ़ाकर 75% कर दिया जाएगा, जैसा कि आ, कहा गया है। और कहा जा रहा है कि शुरुआत में 15% जो है रॉयल्टी फीस दी जाएगी, 25 साल का जो ये कॉन्ट्रैक्ट है, तो ये रॉयल्टी फीस किस लिए दी जाएगी? क्योंकि सुरक्षा के दृष्टिकोण से सुरक्षा के लिए जो है वो दी जाएगी। लेकिन फिर से प्रश्न ये उठता है कि एक रिपोर्ट आपकी स्क्रीन पर सितंबर 2021 की नजर आ रही है जिसमें लिखा गया है कि does Afghanistan have oil, the three trillion dollar oil reserve at risk from Taliban, ठीक है ना। तो ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान में क्या तेल है, क्योंकि देखिए अभी भी ऐसा नहीं है कि वहां तेल के भंडार कहाँ कहाँ हैं वो पता है। चाइना की कंपनी जाएगी वहां तेल के भंडार को ढूंढेंगी और उसके बाद उस पर सारा का सारा जो है काम चलेगा। लेकिन जिस प्रकार से कंडीशन है इस पर ये पूरी की पूरी बात। इसके पहले अगर हम बात करें दोस्तों तो 2011 में बात करें, आपकी स्क्रीन पर ये लोगार्ट प्रोविनेंस दिख रहा है जिसको कि अफगानिस्तान का पूर्वी क्षेत्र देखने को मिल रहा है आपको, माफ कीजिएगा। यहाँ भी अगर हम बात करें तो चाइना ने 2011 में जो है दोस्तों यहाँ कॉपर के लिए जो है पहले एक एग्रीमेंट किया था कॉपर निकालने के लिए, लेकिन जो है इसमें जो है वो सफल नहीं हुआ और काफ़ी ज़्यादा आर्थिक नुकसान भी हमें देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक बात और भी आपको ध्यान में रखना है। अब आपके दिमाग में प्रश्न यही उठ रहा होगा कि सर चीन जो है वो तालिबान को मान्यता भी नहीं दे रहा है और तालिबान को मान्यता दिए बिना अगर हम बात करें तो उसके साथ व्यापार भी कर रहा है, क्या भारत ये काम नहीं कर सकता? बिल्कुल दोस्तों, भारत भी अगर हम बात करें तो अभी एक रिपोर्ट आई थी 27 दिसंबर 2022 को, जिसमें कि भारत सरकार ने अपने पार्लियामेंट्री पैनल को जो है ये जानकारी दी कि इंडिया के जो बहुत सारे प्रोजेक्ट जो अफगानिस्तान में है वो क्या कर रहे हैं, सफर्ड कर रहे हैं। लेकिन उसके पहले एक और रिपोर्ट भी आई थी। इस रिपोर्ट को अगर आप देखेंगे तो 1 दिसंबर 2022 की रिपोर्ट है, जिसमें रिपोर्ट में कहा गया था कि इंडिया में restart 20 settled stalled project in the Afghanistan से तालिबान। तो ये भी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें ये कहा गया कि बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट जो कि हैं, लगभग आप देखें तो अफगानिस्तान के जो पार्लियामेंट बनाने के लिए 90 मिलियन डॉलर का जो है एक तरह से है, इंडिया जो है वहाँ इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, वहाँ सड़क बनाने के लिए, हॉस्पिटल बनाने के लिए, स्कूल बनाने के लिए जो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट है, तो वो इन्वेस्टमेंट जो है वो एक तरह से फंसे हुए हैं। तालिबान कह रहा है भारत को भी कि आप भी आइए, उसको शुरू कीजिए। तो भारत को भी जो है इस मौके को चूकना नहीं चाहिए। भारत भी जो है वो सरकार को मान्यता दे चाहे मत दे, लेकिन इसको भी जो है वो अपनी नज़दीकी जो है बनाकर जरूर रखना चाहिए। और ये सारी जो है आपके लिए रिपोर्ट है दोस्तों। लेकिन फिर से एक प्रश्न यही उठता है कि अगर अफगानिस्तान के क्षेत्र में चाइना ये सारा का सारा करता है तो एक डर उसको किससे है? एक डर है उसको ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट से, जो कि अगर हम बात करें तो इसका अगर कहा यह जाता है कि पूरा का पूरा जो है ये आप देखेंगे कि ये समर्थित है आपका जो चाइना का जो जिनजियांग प्रोविनेंस है, यहाँ से समर्थित जो है, तो इससे भी एक डर है। तो एक सिक्योरिटी का भी जो है, है कि तालिबान को जो है वो इसके लिए जो है वो क्या करना होगा कि आपका ईस्ट तुर्क, तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट जो ई टी I am है, इससे भी सुरक्षा जो है वो प्रदान करना होगा। तो दोस्तों ये रहा आज का सेशन, कैसा लगा जरूर बताइएगा। और इसके अलावा Unacademy पे किसी भी कोर्स में Subscription लेना चाहते हैं तो आप ANUP10 code के माध्यम से Subscription ले सकते हैं और इसका लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा और भी ऑफर हैं। आर ओ आर ओ की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों तो 19 जनवरी से अगर हम बात करें तो रात को 8 बजे से जो है वो मेरा बैच स्टार्ट हो रहा है, उसका आप लाभ उठा सकते हैं। बाकी सारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं दोस्तों। ANUP10 code ANUP10 code याद रखिएगा और इस माध्यम से आप किसी भी कोर्स पे Subscription ले सकते हैं। इसके अलावा टेस्ट सीरीज है, इसका भी लाभ उठा सकते हैं। और ये आर ओ आर ओ का 6 महीने का फीस आपको नजर आ रहा है, इसका भी लाभ उठा सकते हैं। काफ़ी सारे एडवांटेज हैं, इन सारे एडवांटेज का लाभ उठाइए दोस्तों। और चलिए मिलते हैं फिर अगले सेशन में, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।